अमेरिकी अधिकारियों ने उत्तर कोरिया पर आरोप लगाया है कि उसने रूस को बड़ी संख्या में सैन्य उपकरण भेजे हैं, जिनका इस्तेमाल यूक्रेन में होगा। अमेरिका की राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने कहा है कि उत्तर कोरिया ने हाल के सप्ताहों में उपकरणों और युद्ध सामग्री से भरे एक हज़ार से अधिक कंटेनर भेजे हैं। अधिकारियों ने कुछ तस्वीरें भी जारी की हैं। साथ ही बताया है कि ये तस्वीरें उत्तर कोरिया के नेजिन में एक साथ खड़े 300 कंटेनरों की हैं। बीते महीने उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन ने रूस का दौरा किया था। इस दौरान उन्होंने रूस के साथ संभावित सैन्य सहयोग पर चर्चा की। अमेरिकी खुफिया एजेंसियों ने इन आपूर्तियों को ट्रैक किया। अमेरिका के अनुसार ये डिलीवरी 7 सितंबर से 1 अक्टूबर के बीच हुई है। शुक्रवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किर्बी ने कहा, ये उपकरण समुद्र और रेल के रास्ते दक्षिण पूर्वी रूस भेजे गए गए हैं। ये इलाका यूक्रेन की सीमा से करीब 290 किलोमीटर दूर है। किर्बी ने हालाँकि ये नहीं बताया कि किस तरह के उपकरणों और हथियारों की आपूर्ति की गई है, लेकिन अमेरिका पूर्व में रूस पर उत्तर कोरिया से रॉकेट और अन्य हथियार खरीदने का आरोप लगा चुका है। किर्बी ने कहा कि उत्तर कोरिया की ओर से सैन्य सामग्री की ये आपूर्ति संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के नियमों का उल्लंघन करती है।